अगर आप लोगों ने बीएसएफ ट्रेडमैन में फॉर्म भरा सत्ताईस सौ अठासी पोस्टों के लिए तो ये वीडियो आप लोगों के लिए, जैसा कि गाइज आप सभी लोगों को पता है कि 18 जुलाई से बीएसएफ ट्रेडमैन का फिजिकल चालू है और चल रहा है। ये सितंबर लास्ट तक इसका फिजिकल चलने वाला है और आप लोगों का नवंबर या दिसंबर में इसका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को तैयारी करना जो है बहुत ज़रूरी है। अगर तैयारी नहीं कर पाओगे तो आपका जो है रिटर्न नहीं निकल पाएगा, आप बाहर हो जाओगे। तो गाइज मैं प्रैक्टिस सेट डेली करवा रहा हूँ, आप हमारे चैनल के माध्यम से प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं और अपनी तैयारी को जांच सकते हैं। उससे पहले एक बार आप लोग इसका सिलेबस देख लो, क्या क्या आपके एग्जाम में आएगा, कितने नंबर का आएगा। तो यहाँ पर आप लोग सिलेबस देख सकते हो। सिलेबस पर एक वीडियो हम पहले से स्पेशल बना चुके हैं। जीके जीएस करंट अफेयर पच्चीस नंबर की, मैथ पच्चीस नंबर की, हिंदी इंग्लिश दोनों में से एक कर सकते हो, पच्चीस नंबर की, रीजनिंग पच्चीस नंबर की। टोटल आपके क्वेश्चन सौ आएंगे, सौ नंबर के रहेंगे, दो घंटे टाइम मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं, रीजनिंग का पार्ट करवा रहे हैं आपके 25 क्वेश्चन रहने वाले जो कि रीजनिंग के रहेंगे। इस वीडियो में रीजनिंग के करवा रहे हैं, अलग अलग वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, उसमें जीके के अलग क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग के अलग, हिंदी के अलग और आपके मैथ के अलग। तो यहाँ पर गाइज निर्देश दिए गए हैं, एक से चार तक निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए वाक्यों में से संबंधित शब्द अक्षर को चुनिए। तो यहाँ पर जो सौ दिया है, जिस प्रकार से सौ का संबंध जो यहाँ पर जो है अनुपात का सिंबल लगा है, उसके बाद यहाँ पर 121 लिखा, सौ लिखा। तो इस तरह जिस प्रकार सौ का संबंध इक्कीस एक सौ इक्कीस से है, उसी प्रकार से एक सौ चवालीस का संबंध किससे होगा। तो अगर आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख पा रहे होंगे तो सौ यहाँ पर है और यहाँ पर कितना है एक सौ इक्कीस। तो यहाँ पर देख सकते हो ये वर्ग दिया गया है, दस का वर्ग कितना होता है, दस का वर्ग कितना सौ होता है। और अगर गाइस बात कर ले कर लेते हैं ग्यारह, ग्यारह का वर्ग कितना होता है एक सौ इक्कीस। और गाइस यहाँ पर दिया गया है चवालीस, एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस वर्ग कितर किसका होता है, एक सौ चवालीस गाइस वर्ग होता है ये बारह का एक सौ चवालीस होता है। उसके बाद एक यहाँ पर बढ़ जाएगा, जिस प्रकार से यहाँ पर एक बढ़ा उस प्रकार से यहाँ पर तेरह का यहाँ पर हो जाएगा, तेरह का एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, जो कि राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है। दो में क्या करना है, यहाँ पर दो में जो है दो दिया गया है, इसमें क्या दिया है ए सी ई। तो यहाँ पर जो है ए सी और यहाँ पर अनुपात का सिंबल दिया है, उस प्रकार जिस प्रकार से इसका संबंध है इसी प्रकार से इसका क्या संबंध होगा। तो यहाँ पर ए दिया गया है, ए में यहाँ पर एक बड़ा बी हुआ, यहाँ में यहाँ पर एक बड़ा सी में डी हुआ, यहाँ पर ई में एक बड़ा तो एफ हो गया, यहाँ पर ये ई यहाँ पर है और यहाँ पर एफ है। उसके बाद इसी तरह से यहाँ पर एम का क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ओ का क्या हो जाएगा पी, और क्यू का क्या हो जाएगा आर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, दिया है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन, धनुष का संबंध बाण से जिस प्रकार है उसी प्रकार से पिस्तौल किसका, पिस्तौल का किससे होगा। तो यहाँ पर जो धनुष, धनुष में क्या बाण लगता है, पिस्तौल में क्या लगती है गाइज, यहाँ पर बुलेट गोली लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है, पोशाक, पोशाक का संबंध दर्जी से है, उसी प्रकार से बढ़ई का संबंध किससे होगा, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। तो बढ़ई का जो संबंध होगा यहाँ पर जो किससे होगा गाइज, फर्नीचर से होगा। ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन है यहाँ पर पाँच से सात तक निर्देश दिए गए हैं। तो यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं पाँच से सात तक निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में से दिए गए विकल्पों में से उसे चुनिए जो अन्य तीनों विकल्पों, विकल्पों से भिन्न हो। तो तीनों से भिन्न है वो हमें यहाँ पर चुनना है। यहाँ पर दिया है पाँच दो, फिर बी में दिया है उन्नीस सोलह, उसके बाद यहाँ पर सी में दिया सत्ताईस तेईस और यहाँ पर दिया है इकतीस अट्ठाईस। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो इसमें क्या अंतर आ रहा है, यहाँ पर अगर पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन का अंतर आ रहा है। इसी प्रकार से इसमें अगर सोलह घटा देंगे उन्नीस में से तो तीन का अंतर आ रहा है। इसी प्रकार से यहाँ अट्ठाईस घटा देंगे इकतीस में से तो तीन का अंतर आ रहा है। मगर यहाँ पर देख सकते हो ते सत्ताईस में से अगर तेईस घटा देंगे तो यहाँ पर कितना बच रहा है, चार बच रहा है, जो कि यही भिन्न है सबसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः है, इसमें क्या है, यहाँ पर डी सी बी ए दिया है, उसके बाद ऑप्शन बी में दिया है जेड वाई एक्स डब्ल्यू, उसके बाद दिया है S S R P Q, उसके बाद दिया है डी में एच जी एफ ई। तो इसमें क्या करना है, इसमें भिन्न बताना है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखें आप, डी में से एक माइनस करेंगे सी आएगा, उसके बाद सी में से एक माइनस करेंगे बी आएगा, बी में से एक माइनस करेंगे तो ए आएगा। इसी प्रकार से जेड में से अगर माइनस करेंगे एक तो वाई आएगा, वाई में से अगर एक माइनस करेंगे तो एक्स आएगा, एक्स में से एक माइनस करेंगे तो डब्लू आएगा। इसी प्रकार से एच में हो रहा है, एच से अगर एक माइनस करेंगे एच आठ होता है, एक माइनस करेंगे तो जी आ जाएगा सात, एफ छः होता है, उसी प्रकार से ई पाँच होता है, एक एक माइनस हो रहा है। मगर यहाँ पर देखेंगे आर कितना होता है, आर अठारह होता है, आर अठा एस उन्नीस होता है, आर अठारह होता है, पी सोलह होता है और क्यू कितना होता है, सत्रह होता है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है यही वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा, जो कि भिन्न हो जाएगा। यहाँ पर पी आ रहा है, आर के बाद कितना आर अठारह होता है, उसके बाद सत्रह क्यू आना चाहिए, मगर यहाँ पर पी आया है, ये गलत है, यहाँ पर जो भिन्न हो जाएगा यही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है, सात में दिया गया है यहाँ पर क्रोध, नष्ट, चिड़चिड़ाहट, रोष। तो इनमें से भिन्न बताना आपको, सबसे भिन्न कौन सा हो जाएगा। तो क्रोध और चिड़चिड़ाहट, रोष, तो ये क्या होते हैं, ये तीनों एक जैसे वर्ड हैं जो कि गुस्सा से संबंधित होते हैं। नष्ट करना बिल्कुल ख़त्म, ये अलग भिन्न हो, हो जाएगा सभी से।
चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें गाइस। आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर लें। आप लोगों को हमारे चैनल पर एजुकेशनल टेक्निकल वीडियो मिलते रहेंगे जो आपके आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर में आठ दिया, आठ में दिया निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है। तो सही क्रम क्या कैसा दर्शाएगा ये आपको यहाँ पर लाइन से बाज लगाना है। तो सबसे पहले किसान आएगा, किसान के बाद क्या आएगा यहाँ पर, किसान के बाद आएगा यहाँ पर बीज आएगा, उसके बाद क्या आ जाएगा, खेती आएगी, उसके बाद क्या आएगा, भोजन आएगा। तो ये ऑप्शन किसमें मिल रहा है, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, दस में यहाँ पर बताना है, निर्देश दिए गए हैं नौ से दस तक निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में से एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें से एक लुप्त, एक पद लुप्त है। दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसमें क्या चल रहा है, यहाँ पर क्या आएगा ये हमें बताना है। तो अगर आठ में अगर आठ प्लस कर देंगे तो सोलह आ जाएगा। सोलह में अगर हम सोलह में अगर सोलह में अगर हम बारह प्लस कर देंगे तो कितना अट्ठाईस आ जाएगा। अट्ठाईस अगर अट्ठाईस में अगर हम सोलह प्लस करेंगे, बारह के बाद सोलह प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, सोलह प्लस करेंगे तो चवालीस आ जाएगा। अब इसमें हमें क्या करना है, चार प्लस और करना, अब की बीस प्लस करना है इसमें। तो पहले कितना हुआ, पहले में आठ हुआ, दूसरे में सोलह हुआ, दूसरे में जो है सोलह हुआ, इस बार जो है बीस करना है इसमें। तो बीस करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये चौंसठ आ जाएगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है, इसमें क्या है, यहाँ पर देख पा रहे होगे यहाँ पर ब्लैंक है, यहाँ पर क्या आएगा ये भरना है। तो ए का सी यानी कि ए के बाद क्या आता है, ए के बाद क्या आता है, बी आता है, उसके बाद सी आता है। तो एक अक्षर का यहाँ पर गैप है। उसी प्रकार से एफ के बाद क्या आता है, जी, फिर आता है एच, तो इसमें भी एक अक्षर का गैप है। इसी प्रकार से इसमें गैपिंग चल रही है। पी के बाद क्या आता है, क्यू, मगर जो है यहाँ पर आर दिया गया है, एक अक्षर का गैप है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी दिया गया है। तो यहाँ पर का क्या आएगा, ए के बाद एल एम आएगा, यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा इसका। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें। क्वेश्चन नंबर गाइज है ग्यारह। ग्यारह में क्या है, वह आरेख चुनिए, आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच संबंध का सही निरूपण करता है, खिलाड़ी, खिलाड़ी, क्रिकेट और बल्ले के बाज के बीच में। तो यहाँ पर ये डायग्राम दिया है, यहाँ पर आ जाएगा खिलाड़ी, क्रिकेट, बल्लेबाज। तो बल्लेबाज आ जाएगा सबसे पहले बल्लेबाज, उसके बाद क्या आएगा, क्रिकेट, क्रिकेट, क्रिकेट आ जाएगा, सॉरी गाइस क्रिकेट, फिर बल्लेबाज आएगा, उसके बाद खिलाड़ी आ जाएगा।
तो इसका ऑप्शन जो है सी इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन राइट हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये सेटिंग अरेंजमेंट से है, तो इसमें दिया गया A B C D, A B C D E F, F यहाँ पर छः पर्सन व्यक्ति हैं जो कि एक पंक्ति में बैठे हैं। अब इसमें बैठे हैं, कहा गया ई और एफ पंक्ति के मध्य में बैठे हैं तथा ए ए और बी पंक्ति के दोनों छोर पर बैठे हैं। सी ए, सी जो है ए के बाईं ओर बैठा है तो बी के दाईं ओर कौन बैठा है। तो सबसे पहले इन्होंने बता दिया है कि छह व्यक्ति हैं, ई एफ, ई और ई और एफ पंक्ति के मध्य बैठे हैं। तो यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले इन्हें बिठा लेते हैं। ई को मान लो यहाँ पर हमने बिठा लिया, उसके बाद जो है एफ को यहाँ पर बैठा लिया, ये मध्य में हो गया। और इन्होंने कहा है कि ए और बी पंक्ति के म, के पंक्ति के दोनों छोर पर हैं। तो यहाँ पर बी को हम सबसे पहले इधर बैठाते हैं क्योंकि बी इधर भी बैठ सकता है, यहाँ पर ए को बिठा लेते हैं। देखो ये यहाँ भी बैठ सकता है और यहाँ पर भी बैठ सकता है, अभी क्लियर नहीं है। उसके बाद ई जो है इधर भी आ सकता है, इधर भी आ सकता है। तो अब क्या करेंगे इसको, उसके बाद कहा गया है कि कि बैठे हैं। सी सी ए के बाईं ओर है, ए का बाईं किधर होगा, इधर होगा। तो यहाँ पर यहाँ पर बैठा देते हैं किसको, सी को, सी को यहाँ पर बिठा देते हैं। उसके बाद कहा गया है बैठा है तो बी के बी के दाईं ओर, बी का दाईं किधर होगा, इधर होगा। तो एक दो तीन चार पाँच बैठ गए हैं, बचा है एक, जो बचा है डी, तो यहाँ पर डी हो जाएगा। तो बी के दाईं ओर कौन बैठा है, डी, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो है ये राइट हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर गाइस तेरह दिया है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिसके आगे दो निष्कर्ष हैं। आपको विचार करना है कि कथन सत्य है या असत्य। तो यहाँ पर दिया गया है गाइज, तो डायरेक्ट कथन पर आ जाते हैं। आप लोगों ने पढ़ा तो पहले से होगा ही। तो यहाँ पर दिया गया कुछ स्केल, स्केल यहाँ पर बना लेते हैं। ये डायग्राम इसका बनेगा स्केल का, स्केल। उसके बाद कुछ स्केल पेंसिल हैं, तो ये पेंसिल का डायग्राम हो गया, पेंसिल, ये पेंसिल हो गया। उसके बाद दिया है कुछ रबर जो है पेंसिल हैं, तो यहाँ पर कुछ में ये बना लेते हैं। तो ये डायग्राम कुछ इस तरह से भी बन सकता है। तो यहाँ पर जो है रबर हो गई, ये रबर वाला ऑप्शन हो गया। उसके बाद कहा यहाँ पर निष्कर्ष दिए हैं। अब डायग्राम कुछ इस तरह से बनता है, डायग्राम कुछ इस टाइप से भी बन सकता है। तो यहाँ पर यह कुछ पेंसिलें रबर हैं, तो ये कुछ पेंसिलें रबर हैं, ये भी राइट हो जाएगा क्योंकि ये इसका काट रही हैं थोड़ा हिस्सा। उसके बाद कुछ पेंसिलें स्केल हैं, तो कुछ पेंसिलें स्केल भी हो सकती हैं, ये भी है, ये यहाँ पर दिया गया है डायरेक्ट। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, निष्कर्ष दोनों निकल रहे हैं, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर गाइज है चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह है, चौदह है क्वेश्चन नंबर। एक व्यक्ति दक्षिण की ओर छः किलोमीटर चलता है, जो कि ये डायरेक्शन से, तो ऊपर जो होता है नॉर्थ होता है यानी कि उत्तर होता है, नीचे जो है मानते हैं इसे हमेशा दक्षिण साउथ। यस हो गया, इधर ये कितना इधर हो गया ये पूरब, इधर हो गया ये पश्चिम। तो अब क्या कहा गया है कि एक व्यक्ति दक्षिण यानी कि ये इस साइड नीचे को आता है, नीचे को आ रहा है कितना छः किलोमीटर। उसके बाद बताया है कि चलता है फिर वो बाईं ओर जाता है, यानी कि ये बाईं ओर जाता है, इस साइड में जाता है, ये बाईं ओर चला है, बाईं ओर चला चार किलोमीटर चलता है, चलता है फिर बाईं ओर मुड़ता है, फिर इसका बाईं ओर किधर होगा, ये ऊपर की ओर हो जाएगा, ऊपर की ओर इसका बाईं ओर हो जाएगा, पाँच किलोमीटर चलता है। पूछा है इसका मुख अब किस दिशा की ओर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये दोबारा जो है उत्तर की दिशा की ओर चला है, तो ये उत्तर दिशा की ओर चला है। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह दिया गया है। तो इसमें क्या करना है, ये थोड़ा उसका लुप्त संख्या से है, लुप्त संख्या यहाँ पर भरना जो है क्या आएगी ये देखना है हमें। तो इसमें क्या चल रहा है सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा इसमें। तो सबसे पहले इनको जोड़ लेते हैं, दो दो चार चार आठ, ये आठ हो गया। उसके बाद इसको जोड़ेंगे पंद्रह बीस, यानी कि दो सौ आठ आ रहा है इसका है। उसके बाद इसको जोड़ लेंगे पाँच तीन आठ, उसके बाद कितना आ जाएगा यहाँ पर हो जाएगा बारह चार सोलह, एक सौ अड़सठ आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर क्या चल रहा है, तो सबसे पहले इसमें इन दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं क्या आ रहा है। अगर इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे तो चालीस आ रहा है। इसी प्रकार से इसमें भी हम देख लेते हैं, इसमें डिफरेंट कौन सी संख्या रखने पर जो है चालीस आएगा। तो यहाँ पर इनको रख के देख लेते हैं कौन सी संख्या यहाँ पर रखी जाएगी। तो इसमें जो है, इसमें एक संख्या रख के देख लेते हैं, अड़तीस संख्या रख के देखते हैं। जब हम अड़तीस रखेंगे इसको जोड़ के तो ये नब्बे ये हो जाएगा, तो ये एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। तो इसमें जो है डिफरेंस चालीस का आ रहा है, इसकी संख्या जो है ऑप्शन डी सही हो जाएगी, वो ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसका आंसर। तो इसमें गाइज ये क्या चल रहा है, इसको जोड़ के जो है दोनों का अंतर देखा जा रहा है, तो इसमें भी ये संख्या एक भरेंगे जिसमें चालीस का अंतर आ जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन नंबर सोलह है। सोलह में दिया गया है गाइज, कुछ समीकरण का एक विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर अनुत्तरित समीकरण का उत्तर ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ये समीकरण दिया गया है इसमें, तो यहाँ पर ये सात सौ चौदह कैसे आया है ये हमें देखना है। तो सात सौ चौदह कैसे आ गया, ये अपने हिसाब से इन्होंने समीकरण दिया है। तो इसमें क्या किया गया है सबसे पहले देख लेते हैं। यहाँ पर ये संख्या पलट दी इन्होंने, एक को इधर कर दिया, चार को इधर कर दिया, यही सब में चल रहा है। फिर यहाँ पर इसको पलट दिया है, तीन को इधर कर दिया है यहाँ पर, और दो इधर कर दिया है। इसी प्रकार से नीचे भी करना है। तो यहाँ पर क्या है, इसको इधर लेके आएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आठ सौ चालीस हो जाएगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आई गाइज, क्वेश्चन नंबर सत्रह है। सत्रह में क्या कर क्या करना है आपको, सत्रह है, निम्नलिखित समीकरण को संतुलन करने के लिए स्टार के चिन्हों के स्थापन पर प्रतिस्थापित करने के लिए गणितीय चिन्हों का सही समूह चुनिए। तो यहाँ पर जो है कौन सा ये सूत्र लगेगा कि ये यहाँ पर बारह आ जाए, ये इनमें से आपको दिए गए हैं, कौन सा सूत्र सही लगेगा। <clears throat> तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन लगा के देख लेते हैं पहला। तो यहाँ पर पहला प्लस करेंगे तो उसके बाद माइनस, तो यहाँ पर छः चार दस हो जाएगा। अगर बारह माइनस करेंगे तो ये ऑप्शन ही नहीं बन रहा है, ये कट रहा है। उसके बाद ऑप्शन डी देख लेते हैं। अगर हम यहाँ पर मल्टीप्लाई का ऑप्शन लगा दें, छः चौक चौबीस हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा और माइनस हम बारह करेंगे तो कितना हमारा बारह बचेगा, तो बराबर ये बारह ही आ जाएगा। इसका ऑप्शन जो है डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर गाइज अठारह है। यहाँ पर दिया गया है रिलीजन को ये कुछ इस तरह से लिखा जा रहा है, तो उसी प्रकार से सेकुलर को किस तरह से लिखा जाएगा। तो इसमें क्या हो रहा है देख सकते हो, ये ये वर्ड जो हैं सब इसी में मिल रहे हैं, मतलब जो ये अक्षर हैं दिए गए ये सब मिल रहे हैं इसी में। तो इसमें क्या चल रहा है, यहाँ पर देख सकते हो लास्ट अक्षर ये है, तो इसमें लास्ट से इन्होंने शुरुआत की है, इधर से उठा लिया सीधे क्रम में, यहाँ पर एन, फिर ये वाला ओ ले लिया है, फिर उसके बाद आई इन्होंने ले लिया है, उसके बाद क्या जी ले लिया है, उसी प्रकार से ये इन्होंने डेड डैश करके आर तक उल्टा कर दिया है। अब इसी प्रकार से सेकुलर को भी हमें करना है, तो यहाँ से क्या करेंगे, आर लेंगे, यहाँ से क्या करेंगे, आर लेंगे, ए लेंगे, उसके बाद एल, उसके बाद you see, You see और लास्ट में हमारा क्या एस आ जाएगा। तो ये किसमें दिखाई दे रहा है, शुरुआत से इसको लिख लेते हैं, R A L U C C E E R. ये किस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, R L R L U C E. तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो अठारह का ऑप्शन राइट जो है सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है गाइस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस दिया गया है और इसमें क्या करना है आपको, इसमें दिया गया है अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। तो यहाँ पर लिखा है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन लिखा है। तो अगर आप लोग देखोगे इसमें कुछ नहीं करना होता आपको, ये एक अक्षर ए इसमें मिल गया, सी इसमें मिल गया, इसमें भी सी है, टी भी है, तो यहाँ पर टी देख सकते हो, आई भी है, ओ भी है, तो ये तो बन जाएगा, ये वाला ये भी बन जाएगा। यहाँ पर यू दिया, यू, एन दिया है, आई दिया, ओ दिया। अब ऐसे इसमें क्या होता है, ऐसा अक्षर देखना पड़ता है जो इसमें नहीं है और इनमें होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो यस इसमें कहीं भी नहीं है और यहाँ पर इसमें यस है, तो ये वाला नहीं बनाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर गाइज यहाँ पर है बीस। क्वेश्चन नंबर बीस है जो कि ब्लड रिलेशन से है। तो इसमें कहा गया है एक लड़के की ओर इशारा करते हुए बीणा ने कहा, बीणा ने कहा वह मेरे दादाजी के, मतलब मेरे दादाजी, बीणा है, बीणा लड़की को लेते हैं, बीणा, ये बीणा हो गई, इसके दादाजी, दादाजी इसके ऊपर आएंगे सबसे ऊपर, फिर उसके इसके पिताजी आएंगे, पिताजी आएंगे और दादाजी इसके ऊपर आएंगे सबसे ऊपर, बड़ों को सबसे ऊपर रखते हैं। तो बड़ों को सबसे ऊपर रखते हैं, दादा इसके ऊपर आएंगे, पिताजी आएंगे, उसके बाद नीचे वीणा आएगी। कहा मेरे मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र का पुत्र है, यानी कि इसके पिताजी जो पुत्र का पुत्र, इसके दादाजी के पुत्र इसके खुद पिता होंगे, उनका इकलौता पुत्र है, तो यानी कि इसका जो है भाई होगा वीणा का। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है गाइज, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इसमें दिया गया है यदि एक दर्पण को यमयन रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृति में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब होगा। तो इसमें इधर ये रखा तो इसको हम इधर पलट देंगे, ये वाला पोर्शन कुछ इस साइड में इस तरह से बनेगा, ये इस साइड में नीचे हो जाएगा और ये वाला एरो इस साइड में कुछ आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन जो सी हो जाएगा। ये आकृति जो सी टाइप की बनेगी, इस टाइप की, नीचे ये हो नहीं सकता, ना ही ये वाला हो सकता, ये कट जाएंगे। मगर इसमें देखेंगे तो ये आकृति है, ये थोड़ी बड़ी बड़ी है, इसमें थोड़ा देखना पड़ेगा, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर है गाइज, क्वेश्चन नंबर है बाईस। बाईस है तो नीचे प्रश्न आकृति में दिखाए गए अनुसार कागज़ को मोड़कर काटने पर काटने तथा खोलने के बाद वो उत्तराकृति जैसा दिखाई देगा। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है ये आकृति ऐसी है, इनको क्या किया इन्होंने ऐसे काटा, फिर इसके बाद क्या किया इसके टुकड़े कर दिए, ये इस तरह से काटा है, फिर इसको भी काट दिया, फिर इसको भी काट दिया। तो यहाँ पर कितने टुकड़े हुए, तो यहाँ पर देख सकते हो एक ये टुकड़ा बन जाएगा, एक एक दो तीन चार टुकड़े इसके बनेंगे। तो चार टुकड़े बनेंगे। उसके बाद इसको जो है फिट करेंगे तो कुछ इस तरह की आकृति आपकी बनेगी। किस टाइप की आकृति बनेगी, आकृति ये टाइप की आपकी बन जाएगी। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन दिया गया आपका क्वेश्चन नंबर तेईस है। आकृति ये क्या है, आकृति इसमें छिपी है, यानी कि ये वाली जो आकृति है इन आकृतियों में ढूंढना है किसमें आकृति ये बन जाएगी। तो अगर आप लोग इसमें देखोगे तो ये आकृति सिर्फ सिर्फ किसमें बन रही है, ऑप्शन बी में बन रही है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये भी एक लाइन है, ये भी लाइन पड़ी है, और ये वाली जो लाइन है ये इस तरह से बन जाएगी और ये इस तरह से बन जाएगी, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस दिया गया है गाइज, इसमें जो है आकृति को पूरा करेगी, जो ये आकृति खाली भाग है इसको कौन सी आकृति भर देगी ये देखना है। तो अगर इसमें आकृति में देखोगे आप सिर्फ इसकी एक आकृति ये वाली सही है जो इसको पूरा करेगी। अब क्वेश्चन गाइज लास्ट आपका बचा है जो कि मैट्रिक्स अब्यू दिया गया है। मैट्रिक्स में क्या होता है, ये सॉफ्ट वर्ड दिया गया है गाइज यहाँ पर एस ओ एफ टी ये वर्ड दिया गया है। इसमें क्या करना है आपको, इसमें ढूंढना है आपको सॉफ्ट के लिए कोड। तो दूसरा भी अब भी इसमें डबल मैट्रिक्स दिया गया है, तो यहाँ पर आंसर भी दिए गए हैं। तो सबसे पहले इसमें देख लेते हैं इसको सोल्व करने का क्या तरीका होता है। यस वर्ड के लिए हम कोड ढूंढते हैं। सबसे पहले हम नीचे वाले ऑप्शन को ले लेते हैं, सबसे लास्ट वाले ऑप्शन को देखते हैं। एस का कोड नवासी मिल रहा है क्या, एट्टी नाइन जो है नवासी एट्टी नाइन किस में मिल रहा है, यहाँ से देख लेते हैं क्या मिल रहा है इसका कोड। तो इसका जो है नवासी मिल गया है। उसके बाद देख लेते हैं जीरो तीन, ओ का कोड क्या जीरो तीन है, तो ऊपर वाले में मिलेगा जीरो तीन, तो ओ का भी जीरो तीन मिल रहा। उसके बाद बचा है, उसके बाद क्या बचा है एफ और टी, तो एफ टी का कोड देख लेते हैं।
एफ का कोड देख लेते हैं, इसमें एफ का कोड बारह है, देखते हैं कहीं बारह, यहाँ पर देख लेते हैं एफ का कोड बारह है। उसके बाद बचा है टी, इसमें दिया टी का अगर अट्ठानवे हो गया तो यही मिल जाएगा नाइन्टी एट। तो गाइज ये देख सकते हो यहाँ पर टी का भी कोड नाइन्टी एट मिल गया, यानी कि ऑप्शन जो है हमारा डी वाला सही हो गया। तो गाइज ये क्वेश्चन थे, हमने ट्वेंटी फाइव आपके करवा दिए हैं जो कि रीजनिंग के थे क्वेश्चन। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करें गाइज। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं।